स्वागत है दोस्तों आप सभी का educationstudypoint पर। दोस्तों आप सबके बहुत सारे प्रश्न थे कि सर CTET का रिजल्ट तो जारी हो गया, पर ओबीसी एससी में कितना नंबर लगभग होता है कि हमें पास माना जाता है, मेरे इतने हैं, क्या बढ़ने की कोई उम्मीद है? पहली बात दोस्तों, अब एक तो आप बढ़ने की बात तो आप भूल जाइए, जितना मैंने आपसे बोला था कि एक से दो नंबर तक ही आपको अपडेट दिख सकता है, वो आपको मिला। अब जिन्होंने आंसर के ढंग से मैच कराया होगा उन्हें ये चीज़ें महसूस हुआ है। बाकी जनरल में दोस्तों जिसका नंबर नब्बे नंबर होता है वही पास माना जाता है। ओबीसी की अगर मैं बात करूं तो बयासी नंबर लाना आपके लिए अनिवार्य है, और एससी हो चाहे आप एसटी हो, आपको बयासी नंबर तक लाना ही पड़ेगा। अब सवाल ये है कि सर जैसे मैं ओबीसी वर्ग का हूं और मेरे बयासी नंबर हैं और मेरे को अदर स्टेट देखना है, भाई अदर स्टेट का मतलब दूसरे स्टेट में, जैसे मान लो आप यूपी के हैं और आपको झारखंड की भर्ती देखनी है या बिहार की आपको देखनी है या किसी और स्टेट की देखनी है, तो दोस्तों आपको बयासी पर भी फिर आपका पास नहीं माना जाता। यानी जब भी आप अदर स्टेट के लिए आप जाना चाहते हैं तो आपको मिनिमम नब्बे नंबर तो आपको लाना ही पड़ेगा, ठीक है ना। अब आपके मन में तीसरा सवाल ये चल रहा है कि सर अगला CTET कब तक होगा, रिजल्ट कब आएगा या कब तक इसके आवेदन होंगे। दोस्तों अगला CTET आपका होगा आठ दिसंबर, ये मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ। रिजल्ट भी मैंने आपसे बोला था इतने ही तारीख को आएगा और आपका अगला CTET आठ दिसंबर को आपका परीक्षा होना है। फॉर्म आपका पंद्रह से बीस दिनों बाद आपका भरा जाने लग जाएगा, इसमें कोई बड़ा इशू नहीं है। आप अपनी तैयारी को अभी से शुरू कर दीजिए। क्लासेस तो हमने आपकी बीस दिन पहले शुरू करवा दी है, लेकिन अगर आप लाइव क्लास में जुड़ना जुड़ना चाहते हैं तो यूट्यूब पर फ्री क्लासेस चल रही है। और अगर आप बार बार सत्तर से नब्बे के बीच में फंस रहे हैं तो पैडागॉजी ही आप शुरुआत करिए, क्योंकि वही आपका मेन होता है। और पैडागॉजी सीख लिया तो नब्बे नंबर आपको वही करा देता है। सुबह ग्यारह बजे, शाम को नौ बीस पर आपको लाइव सेशन आपके इसी चैनल educationstudypoint पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल रहा है। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखना, नोटिफिकेशन आप तक खुद ही पहुंच जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपका। Thank you.